हे दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त इंजीनियर कुमार मनीष स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल Job India में। दोस्तों अभी आपने Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो। UP NHM staff nurse भर्ती 2021 दोस्तों 2445 पदों पर बिल्कुल फुल नोटिफिकेशन आ चुका है। तो इस वीडियो में District Wise Vacancy देखने वाले हैं। बिल्कुल दोस्तों जो यहाँ पे आपके नाइन प्लस प्रोग्राम है इन सभी की वैकेंसी की डिटेल्स देखने वाले हैं और साथ ही दोस्तों आपको बताने वाले हैं कि कौन से यहाँ पे पाँच डिस्ट्रिक्ट हैं जिसमें सबसे ज़्यादा वैकेंसी है। तो दोस्तों 75 डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे वैकेंसी की डिटेल्स मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो हमारे साथ बने रहिए, पूरा वीडियो देखिए। और दोस्तों अभी आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, जल्दी से दोस्तों वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो। चलिए दोस्तों आपको लेके चलते हैं ऑफिशियली नोटिफिकेशन पर। अभी आप लोग देखिए हमने जो है ऑफिशियली नोटिफिकेशन दोस्तों ओपन कर रखी है। ये है फुल नोटिफिकेशन जो कि बिल्कुल दोस्तों 18 अक्टूबर को यह नोटिफिकेशन जो है डिक्लेयर किया गया है। इन सभी की इन्फॉर्मेशन हमने पहले से ही Job India चैनल पर अपलोड की है, जाके आप लोग देख लो। यहाँ पे दोस्तों नोटिफिकेशन हमने ओपन कर रखी है, आपको दोस्तों नीचे आना है और यहाँ पे आप लोग देखिए vacancy position of child health S N C U K M C staff nurse. तो दोस्तों यहाँ पे आपके नाइन प्लस प्रोग्राम है और नाइन अलग तरह की यहाँ पे पोजीशन है जिसकी वैकेंसी की डिटेल्स मैं आपको डिस्ट्रिक्ट वाइज दोस्तों यहाँ पे देने वाला हूँ। तो आप लोग पूरा वीडियो देखिए, वीडियो को स्किप मत करना क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। इसमें आप लोग अपने ज़िले की वैकेंसी देख सकते हो कि किस प्रोग्राम में सबसे ज़्यादा वैकेंसियाँ है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे नंबर वन दोस्तों चाइल्ड हेल्थ। जी हाँ दोस्तों, चाइल्ड हेल्थ में S N C U K M C staff nurse की है, जिसमें दोस्तों नंबर वन आगरा में चार वैकेंसी है, अलीगढ़ में एक वैकेंसी है, इलाहाबाद में दोस्तों इलाहाबाद या प्रयागराज में चार वैकेंसी, इसके बाद दोस्तों अंबेडकर नगर में पाँच वैकेंसी, अमरोहा में दो वैकेंसियाँ हैं, औरैया में दो वैकेंसी, आजमगढ़ में एक वैकेंसी और बदायूं में दोस्तों पाँच वैकेंसी, बागपत में तीन वैकेंसी, बहराइच में चार वैकेंसी, बलिया में एक वैकेंसी, बलरामपुर में चार वैकेंसी, बांदा में पाँच वैकेंसी है और बाराबंकी में तीन वैकेंसी, बस्ती में दो वैकेंसी, चंदौली में चार वैकेंसी, चित्रकूट में दोस्तों तीन वैकेंसी है, देवरिया में प्यारे दोस्तों चार वैकेंसियां हैं, एटा में चार वैकेंसी, इटावा में तीन वैकेंसियां हैं, फैजाबाद में पाँच वैकेंसी, फर्रुखाबाद में पाँच वैकेंसी, फिरोजाबाद में चार वैकेंसियां हैं, गाजियाबाद में दोस्तों तीन वैकेंसी, गाजीपुर में दो वैकेंसी, और गोंडा में एक वैकेंसी, गोरखपुर में चार वैकेंसी, हमीरपुर में तीन वैकेंसी है, हापुड़ में यहाँ पे एक वैकेंसी, हरदोई में तीन वैकेंसियाँ हैं, हाथरस में दो वैकेंसी और जालौन में तीन वैकेंसी, कानपुर देहात में दो वैकेंसी और कानपुर नगर में दोस्तों दस वैकेंसी है। आगे देखते हैं, कानपुर नगर में दस वैकेंसी, कौशाम्बी में एक वैकेंसी, कुशीनगर में एक वैकेंसी, लखीमपुर खीरी में छः वैकेंसी है, ललितपुर में तीन वैकेंसी, लखनऊ में आठ वैकेंसी, लखनऊ में देखिए यहाँ पे दो वैकेंसी है और लखनऊ में तीन वैकेंसी, लखनऊ में तीन वैकेंसी है। ये दोस्तों इसके सब स्टेशन की बात हो रही है। तो टोटल यहाँ पे लखनऊ में अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखिए आठ वैकेंसी, दो वैकेंसी, दस वैकेंसी हो गया, सोलह वैकेंसियाँ हैं। तो लखनऊ में टोटल सोलह वैकेंसी है। ये दोस्तों सब सेंटर है तो इसे नोट कर लेना। इसके बाद देखिए महाराजगंज में तीन वैकेंसी, महोबा में एक वैकेंसी, दो वैकेंसी यहाँ पे मैनपुरी में है, मथुरा में दो वैकेंसी, मऊ में एक वैकेंसी और मेरठ में दोस्तों एक वैकेंसी है। आगे देखिए मिर्ज़ापुर में दो वैकेंसी है, प्रतापगढ़ में दोस्तों दो वैकेंसियाँ हैं, रायबरेली में यहाँ पे दो वैकेंसी, रामपुर में एक वैकेंसी, शाहजहाँपुर में एक वैकेंसी है, संभल में चार वैकेंसी, सिद्धार्थनगर में दो वैकेंसियाँ, सीतापुर में चार वैकेंसी और सोनभद्र में एक वैकेंसी, सुल्तानपुर में तीन वैकेंसी, उन्नाव में दो वैकेंसी, संत रविदास नगर में आठ वैकेंसी और कासगंज में दोस्तों आठ वैकेंसी है। तो यहाँ पे दोस्तों टोटल 189 वैकेंसी है, है ना, चाइल्ड हेल्थ में। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पे दूसरा प्रोग्राम देखिए, child health NBSU staff nurse में जो है आगरा में आठ वैकेंसी है, अलीगढ़ में दो वैकेंसी, इलाहाबाद में या प्रयागराज में तीन वैकेंसी, अमेठी में तीन वैकेंसी, अमरोहा में दोस्तों चार वैकेंसी, औरैया में छः वैकेंसी, आजमगढ़ में एक वैकेंसी, बदायूं में छः वैकेंसी। इसके बाद देखिए बागपत में एक वैकेंसी, बहराइच में छः वैकेंसी, बलरामपुर में ट्वेंटी वन वैकेंसी, बांदा में नाइन वैकेंसी और बाराबंकी में टू वैकेंसी, बरेली में दोस्तों दो वैकेंसियाँ, बिजनौर में तीन वैकेंसी और बुलंदशहर में चार वैकेंसी, चंदौली में चार वैकेंसी, चित्रकूट में तीन वैकेंसी, देवरिया में यहाँ पे चार वैकेंसी, एटा में एक वैकेंसी, इटावा में पाँच वैकेंसी, फर्रुखाबाद में तीन वैकेंसी है, फतेहपुर में तीन वैकेंसी, फिरोजाबाद में दो वैकेंसी, गाजियाबाद में पाँच वैकेंसी, गाजीपुर में छः वैकेंसी और गोंडा में फोर्टी टू वैकेंसी। इसमें दोस्तों गोंडा में सबसे ज़्यादा वैकेंसी है। ये दोस्तों एनबीएसयू की बात करें चाइल्ड हेल्थ में तो सबसे ज़्यादा वैकेंसी गोंडा में है, गोंडा में फोर्टी टू वैकेंसी है। इसके बाद गोरखपुर में चार वैकेंसी, जालौन में दो वैकेंसी, जौनपुर में एक वैकेंसी, झांसी में एक वैकेंसियाँ हैं, कन्नौज में देखिए कन्नौज में एक वैकेंसी, कानपुर देहात में दो वैकेंसी है, कानपुर नगर में छः वैकेंसी, कौशाम्बी में दो वैकेंसी और यहाँ पे देखिए संत कबीर नगर।
संत कबीर नगर या खलीलाबाद, है ना, खलीलाबाद बोलेंगे या संत कबीर नगर में एक वैकेंसी। इसके बाद दोस्तों गोंडा के बाद नंबर टू लखीमपुर खीरी में थर्टी एट वैकेंसी, ललितपुर में तीन वैकेंसी, लखनऊ में आठ वैकेंसी, महाराजगंज में दो वैकेंसी। इसके बाद दोस्तों मथुरा में एक वैकेंसी, मऊ में एक वैकेंसी, मेरठ पे मेरठ में पाँच वैकेंसी, मिर्जापुर में एक वैकेंसी, मुरादाबाद में एक वैकेंसी, प्रतापगढ़ में एक वैकेंसी है। और दोस्तों रायबरेली में चार वैकेंसी, रामपुर में दो वैकेंसियाँ हैं। और देखिए सहारनपुर में एक वैकेंसी है, संभल में चार वैकेंसी, शाहजहाँपुर में दोस्तों एक वैकेंसी है और श्रावस्ती में पंद्रह वैकेंसी है, बीस वैकेंसी दोस्तों सिद्धार्थनगर में है और छब्बीस वैकेंसी सीतापुर में है और उन्नाव में सात वैकेंसी है। तो नंबर टू यहाँ पे प्रोग्राम की अगर हम बात करें चाइल्ड हेल्थ एनबीएसयू में, चाइल्ड हेल्थ एनबीएसयू में नंबर वन गोंडा में वैकेंसी है, फोर्टी टू वैकेंसी है, लखीमपुर खीरी में थर्टी एट वैकेंसी है। मैं आपको दिखा रहा हूँ इसमें दोस्तों फोर्टी टू वैकेंसी जो है गोंडा में है, तो सबसे ज़्यादा वैकेंसी नंबर वन गोंडा में है, है ना। ये चाइल्ड हेल्थ की बात कर रहे हैं एनबीएसयू में। इसके बाद दोस्तों आगे बढ़ते हैं, देखिए लखीमपुर खीरी में थर्टी एट वैकेंसी है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे पंद्रह वैकेंसी श्रावस्ती में है, सिद्धार्थनगर में बीस वैकेंसी और सीतापुर में छब्बीस वैकेंसी। तो ये दोस्तों टॉप फाइव डिस्ट्रिक्ट है जिसमें सबसे ज़्यादा वैकेंसी है चाइल्ड हेल्थ एनबीएसयू की हम बात कर रहे हैं। तो इसमें फाइव डिस्ट्रिक्ट है जिसकी वैकेंसी की डिटेल सबसे ज़्यादा है, मैंने आपको बता दिया है, आप लोग डिस्ट्रिक्ट नोट कर लेना। इसके बाद यहाँ पे देखिए ये दोस्तों है child health S N C U K M C staff nurse की। इसमें अगर हम बात करें सबसे ज़्यादा वैकेंसी तो दोस्तों कानपुर नगर में है। कानपुर नगर में दोस्तों सबसे ज़्यादा वैकेंसी है। इसके बाद संत रविदास नगर में है आठ वैकेंसी और कासगंज में है आठ वैकेंसी। तो कानपुर नगर में दस वैकेंसी है, इसके बाद आठ वैकेंसी संत रविदास नगर में है और कासगंज में है। और इसके बाद दोस्तों चाइल्ड हेल्थ एनबीएसयू में देखिए हमने आपको लिस्ट दिखा दिया है। इसके बाद हम थर्ड नंबर की बात करेंगे child health NRC. Child health NRC Allahabad Prayagraj में पाँच वैकेंसी है, अम्बेडकर नगर में एक वैकेंसी है। तो दोस्तों फॉर्म अप्लाई करने से पहले अपना यहाँ पे पोजीशन चेक कर लो, अपना प्रोग्राम प्रोग्राम चेक कर लो, अपना प्रोग्राम चेक कर लो और अपनी पोजीशन चेक कर लो और अपना डिस्ट्रिक्ट देखो कि उस डिस्ट्रिक्ट में आपके डिस्ट्रिक्ट में वैकेंसी है या नहीं है, और इसको देखकर ही आप लोग फॉर्म को अप्लाई करिए, ठीक है। प्रयागराज में देखिए पाँच वैकेंसी है, अम्बेडकर नगर में एक वैकेंसी, आजमगढ़ में एक वैकेंसी है, बदायूं में एक वैकेंसी, बागपत में एक वैकेंसी, बलरामपुर में एक वैकेंसियाँ है, बांदा में एक वैकेंसी, दो वैकेंसी बाराबंकी में, बहराइच, एटा, फर्रुखाबाद, फिरोजाबाद, गौतम बुद्ध नगर, गोरखपुर, झांसी है। देखिए गोरखपुर में पाँच वैकेंसी है, झांसी और झांसी में एक वैकेंसी, कन्नौज में दो वैकेंसी, कासगंज में एक वैकेंसी है, लखीमपुर खीरी में एक वैकेंसी है, ललितपुर में दोस्तों छः वैकेंसी है, लखनऊ में एक वैकेंसी, महाराजगंज में दो वैकेंसी, बाकी महोबा, मथुरा, मिर्जापुर में एक एक वैकेंसी है, मुजफ्फरनगर में भी एक वैकेंसी, पीलीभीत, प्रतापगढ़ में एक एक वैकेंसी, संभल में चार वैकेंसी है, श्रावस्ती, सिद्धार्थनगर में एक एक वैकेंसी है, सोनभद्र में दो वैकेंसियां हैं, सुल्तानपुर में दोस्तों एक वैकेंसी, उन्नाव में एक वैकेंसी और वाराणसी में एक वैकेंसी है। तो यहाँ पे थर्टी फोर डिस्ट्रिक्ट है जिसमें वैकेंसी है, एनआरसी में है। और इसमें दोस्तों सबसे ज़्यादा वैकेंसी की अगर हम बात करें तो ललितपुर में है छः वैकेंसी है और इसके बाद जो है आपका यहाँ पे संभल में है और फिर दोस्तों प्रयागराज में है। तो ये दोस्तों चाइल्ड हेल्थ है एनआरसी में इतनी वैकेंसी है, थर्टी फोर डिस्ट्रिक्ट है। तो आप लोग अपना डिस्ट्रिक्ट चेक कर लो, इसके बाद ही इस प्रोग्राम में फॉर्म को अप्लाई करिए। बाकी मैं आपको बताऊंगा, अभी आप लोग जो हैं फॉर्म को लिंक जो एक्टिवेट होगा उसका वेट करिए। जैसे ही लिंक एक्टिवेट होगा उसको मैं बताऊंगा कैसे फॉर्म को फिल करना है, कौन से प्रोग्राम आपको चूज करने होंगे। ठीक है दोस्त, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसे मिस मत करना। इसके बाद चाइल्ड हेल्थ एस में देखिए वैकेंसी है, जिसमें जौनपुर में चार वैकेंसी, कासगंज में चार वैकेंसी, मऊ में चार वैकेंसी, सम शामली में देखिए बारह वैकेंसी, सोनभद्र में चार वैकेंसी है। शामली में देखिए बारह वैकेंसी है। इसके बाद दोस्तों सोनभद्र, सुल्तानपुर, वाराणसी में चार चार वैकेंसी है। तो child health child health S N C U में थर्टी सिक्स वैकेंसी है। और ये दोस्तों जौनपुर, कासगंज, मऊ, शामली, सोनभद्र, सुल्तानपुर, वाराणसी इन सभी डिस्ट्रिक्ट में है। और सबसे ज़्यादा दोस्तों शामली में है बारह वैकेंसी, बाकी सभी में चार चार वैकेंसियाँ करके रखी गई हैं। क्लियर दोस्तों, वीडियो को मिस मत करना, वीडियो को स्किप मत करना, आपको सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मिलने वाली है। वैकेंसी की डिटेल्स मोस्ट इंपॉर्टेंट है फॉर्म अप्लाई करने से पहले। इसके बाद देखिए कम्युनिटी प्रोसेस की अगर हम बात करें, कम्युनिटी प्रोसेस कम्युनिटी प्रोसेस ये दोस्तों आपका प्रोग्राम नेम है। और कम्युनिटी प्रोसेस में staff nurse की वैकेंसी है, जिसमें आगरा में ग्यारह वैकेंसी, अलीगढ़ में चार वैकेंसी, इलाहाबाद में सात वैकेंसी, अम्बेडकर नगर में चार वैकेंसी, अमेठी में छः वैकेंसी, औरैया में दोस्तों अगर हम बात करें पाँच वैकेंसी है, औरैया में पाँच वैकेंसी, आजमगढ़ में पंद्रह वैकेंसी, बागपत में तीन वैकेंसी, उन्नीस वैकेंसी बलिया में है, बांदा में ग्यारह वैकेंसी, बाराबंकी में एक वैकेंसी, बरेली में बारह वैकेंसी, बस्ती में दोस्तों दस वैकेंसियाँ हैं, बिजनौर में ग्यारह वैकेंसी है, बदायूं में ग्यारह वैकेंसी, बुलंदशहर में चौदह वैकेंसी, देवरिया में सात वैकेंसियाँ हैं, एटा में आठ वैकेंसी, इटावा में सात वैकेंसी, फैजाबाद में सात वैकेंसी है, सात वैकेंसी फैजाबाद में, सात वैकेंसी इटावा में, छः वैकेंसी फर्रुखाबाद, तेरह वैकेंसी फिरोजाबाद, दो वैकेंसी गौतम बुद्ध नगर में है, एक वैकेंसी गाजियाबाद में है। इसके बाद देखिए दोस्तों गाजीपुर में बारह वैकेंसी, गोंडा में बारह वैकेंसी, दस वैकेंसी गोरखपुर में है और हमीरपुर में आठ वैकेंसी, चार वैकेंसी हापुड़ में है, पाँच वैकेंसी हरदोई में है, छः वैकेंसी जालौन में है, जौनपुर में उन्नीस वैकेंसी, झांसी में आठ वैकेंसी, अमरोहा में छः वैकेंसी, कन्नौज में आठ वैकेंसी, कानपुर नगर में दोस्तों आठ वैकेंसी का काशीराम काशीराम नगर में देखिए कांशीराम नगर में तेरह वैकेंसी है। बाकी देखिए ओल्ड नेम भी दिया गया है, जो यहाँ पे आपके नेम चेंज किए गए हैं उसको भी कवर किया गया है। जो आपके नेम दोस्तों चेंज कर दिए गए हैं आपके डिस्ट्रिक्ट का, उस डिस्ट्रिक्ट का यहाँ पे नेम दिया गया है। तो थोड़ा सा आप लोग कन्फ्यूज मत होना। कांशीराम काशीराम नगर में तेरह वैकेंसी, कौशाम्बी में चार वैकेंसी, खेरी खेरी में देखिए चार वैकेंसी है, कुशीनगर में तेरह वैकेंसी, ललितपुर में चार वैकेंसी, लखनऊ में चार वैकेंसी, हाथरस में पाँच वैकेंसी, महाराजगंज में छः वैकेंसी, मैनपुरी में ट्वेंटी वन वैकेंसी, मथुरा में फोर वैकेंसी, मऊ में नौ वैकेंसी, मेरठ में एक वैकेंसी है, मिर्जापुर में एक वैकेंसी है, मुरादाबाद में छः वैकेंसी, मुजफ्फरनगर में दस वैकेंसी है, पीलीभीत में छः वैकेंसी, तेरह वैकेंसी प्रतापगढ़ और रायबरेली में है, रामपुर में पाँच वैकेंसी दोस्तों। इसके बाद देखिए नौ वैकेंसी सहारनपुर में है और संत कबीर नगर में दो वैकेंसी, शाहजहाँपुर में नौ वैकेंसी है, शामली में तीन वैकेंसी, श्रावस्ती में एक वैकेंसी, सिद्धार्थनगर में एक वैकेंसी, पंद्रह वैकेंसी सीतापुर में है, दस वैकेंसी सुल्तानपुर में है और तीन वैकेंसी उन्नाव में है, वाराणसी में पाँच सौ वैकेंसी है। तो इसके बाद दोस्तों देखिए सबसे ज़्यादा वैकेंसी मैटरनल मैटरनल हेल्थ में है, नौ सौ वैकेंसी है। इसके बाद दोस्तों पाँच सौ वैकेंसी जो है इस वाले पोजीशन में है, अभी हमने आपको दिखा दिया है, कम्युनिटी प्रोसेस में है। और इसमें सबसे ज़्यादा वैकेंसी की बात करें तो नंबर वन देखिए एक जगह ट्वेंटी वन वैकेंसी है, इसकी इन्फॉर्मेशन मैं अभी आपको दे रहा हूँ। देखिए आप लोगों की जो है सबसे ज़्यादा वैकेंसी अगर हम बात करते हैं तो इसमें दोस्तों मैनपुरी में है, मैनपुरी जी हाँ मैनपुरी में ट्वेंटी वन वैकेंसी है। इसके बाद नाइनटीन वैकेंसी है, बलिया में है, फिर आजमगढ़ में है। तो ये दोस्तों डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पे ज़्यादा वैकेंसी है, आजमगढ़, बलिया और मैनपुरी और यहाँ पे आपके पीलीभीत, प्रतापगढ़ में और यहाँ पे सीतापुर में और सुल्तानपुर में। इसमें दोस्तों दस, पंद्रह, उन्नीस, इक्कीस करके वैकेंसियाँ हैं। इसके बाद देखिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट की बात करें तो मैटरनल मैटरनल हेल्थ में नौ सौ वैकेंसी है। और इसमें दोस्तों देखते हैं किस डिस्ट्रिक्ट में कितनी वैकेंसी है और इसमें दोस्तों कौन से डिस्ट्रिक्ट हैं जहां पे सबसे ज़्यादा वैकेंसी है मैटरनल हेल्थ की हम बात करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया है वीडियो को लाइक कर दो और वीडियो को स्किप मत करना क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है। आगरा में बारह वैकेंसी, अलीगढ़ में बारह वैकेंसी, इलाहाबाद में बारह वैकेंसी, अम्बेडकर नगर में बारह वैकेंसियाँ, अमरोहा में बारह वैकेंसी, बारह बारह वैकेंसियाँ करके यहाँ पे देखिए सभी डिस्ट्रिक्ट में है। सभी लोग देख लो, बरेली, बस्ती, बिजनौर, बुलंदशहर, चंदौली, चित्रकूट, देवरिया, एटा, इटावा, फैजाबाद, फर्रुखाबाद, फतेहपुर, फतेहपुर में भी यहाँ पे बारह वैकेंसी है, फिरोजाबाद में बारह वैकेंसी, गाजियाबाद में बारह बारह वैकेंसियाँ करके हैं। आगे देखते हैं सभी में बारह बारह वैकेंसियाँ हैं। लखनऊ में देखिए अलग से यहाँ पे इसके जो है अलग से इसके जो है स्टेशन है, तो इसलिए बारह बारह वैकेंसियाँ करके हैं। और महाराजगंज में देखिए बारह वैकेंसी, सभी में दोस्तों बारह बारह वैकेंसियाँ करके यहाँ पे आ रही है। टोटल नौ सौ वैकेंसी है। जी हाँ दोस्तों, सभी डिस्ट्रिक्ट में बारह बारह वैकेंसियाँ करके हैं और सभी डिस्ट्रिक्ट में जो है बारह बारह वैकेंसी है। यह दोस्तों मैटरनल हेल्थ staff nurse की हम बात कर रहे हैं। इसके बाद दोस्तों नेशनल प्रोग्राम की अगर बात करें तो इसमें सबसे ज़बरदस्त वैकेंसी है, सबसे ज़्यादा वैकेंसी नेशनल प्रोग्राम में है। और अगर आपके यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट है तो बिल्कुल आपके सिलेक्शन के ज़्यादा चांस होंगे, आपकी मेरिट, आपकी जो कट ऑफ है कम जाएगी। नेशनल प्रोग्राम में बहराइच में फोर्टी वैकेंसी, लखीमपुर खीरी में फोर्टी फोर वैकेंसी, गोंडा में थर्टी सिक्स वैकेंसी, रायबरेली में थर्टी सिक्स वैकेंसी, सीतापुर में फोर्टी एट वैकेंसी, हरदोई में थर्टी टू वैकेंसी, श्रावस्ती में दोस्तों श्रावस्ती में ट्वेंटी फोर वैकेंसी, बलरामपुर में फोर्टी वैकेंसी, लखनऊ में बारह वैकेंसी, ट्वेल्व वैकेंसी, बाराबंकी में ट्वेंटी ट्वेंटी एट वैकेंसी, उन्नाव में फोर्टी फोर वैकेंसी। तो हम बात करेंगे, देखिए अगर हम बात करें नेशनल प्रोग्राम की तो नेशनल प्रोग्राम प्रोग्राम में है ना staff nurse की यहाँ पे वैकेंसी है टोटल तीन सौ चौरासी, जिसमें ग्यारह ही डिस्ट्रिक्ट में वैकेंसी है। नेशनल प्रोग्राम में दोस्तों staff nurse की टोटल ग्यारह डिस्ट्रिक्ट में वैकेंसी है। और अगर आपके इस डिस्ट्रिक्ट में नाम है तो आपके यहाँ पे बहुत ही ज़बरदस्त है। देखिए यहाँ पे टोटल इलेवन यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट दिए गए हैं, आप लोग देख लो। अगर इन इलेवन डिस्ट्रिक्ट में सबसे ज़्यादा वैकेंसी की हम बात कर लें तो सबसे ज़्यादा वैकेंसी दोस्तों सीतापुर में है, सीतापुर में फोर्टी एट वैकेंसी है। इसके बाद दोस्तों उन्नाव में है, तो नोट कर लो। इसके बाद दोस्तों N U H M, N U H M U P S C staff nurse की बात करें तो अम्बेडकर नगर में दो वैकेंसी, औरैया में दो वैकेंसी, बिजनौर में छः वैकेंसी, बांदा में दो वैकेंसी, चार वैकेंसी फर्रुखाबाद में, मिर्जापुर में दो वैकेंसी, दस वैकेंसी वाराणसी में है, चार वैकेंसी सोनभद्र में है और दो वैकेंसी यहाँ पे बाराबंकी में है। तो N U H M U P S C में कुल यहाँ पे नौ डिस्ट्रिक्ट हैं जिसमें वैकेंसी है थर्टी फोर और सबसे ज़्यादा वैकेंसी वाराणसी में रखे गए हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हम क्या कवर कर रहे हैं, आपके प्रोग्राम के नेम देख रहे हैं, staff nurse प्रोग्राम के जो यहाँ पे नेम है उसमें कितने डिस्ट्रिक्ट हैं और किस डिस्ट्रिक्ट में कितने वैकेंसी है और किस डिस्ट्रिक्ट में सबसे ज़्यादा वैकेंसी है और कौन से प्रोग्राम में सबसे ज़्यादा वैकेंसी है, कौन से डिस्ट्रिक्ट में सबसे ज़्यादा वैकेंसी है, इन सभी की जानकारी आपको दोस्तों इस वीडियो में मिल रही है। तो वीडियो को स्किप मत करना, काफ़ी अच्छी तरीके से हम कवर कर रहे हैं। इसके बाद N U H M U C S C की बात कर रहे हैं। अभी हमने यू पी एस सी की बात किया था, अब यहाँ पे यू सी एस सी की बात करें तो दो यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट हैं, एक झांसी है और एक वाराणसी है। झांसी में दस वैकेंसी है, वाराणसी में अट्ठारह वैकेंसी है। तो वाराणसी में दोस्तों काफ़ी अच्छे अच्छे यहाँ पे वैकेंसियाँ रखे गए हैं। तो दोस्तों हमने यहाँ पे District Wise Vacancy कवर कर लिया है। कैसा लगा वीडियो जरूर बताइएगा। Thank you दोस्तों। कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी डाउट है, नीचे आप लोग कमेंट कर दो। और इसके पहले आपने वीडियो नहीं देखा है, जाके देख लो, Job India चैनल पर वीडियो है। आप लोग बताइए आपके कौन से डिस्ट्रिक्ट है और क्या आपके डिस्ट्रिक्ट में सबसे ज़्यादा वैकेंसी है, ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दो।
और अभी आपने दोस्तों Manish पाठशाला को सब्सक्राइब नहीं किया है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, Manish पाठशाला को जरूर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि दोस्तों अब की बार आप लोगों का ऑनलाइन एग्जाम होगा और काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से हम लोग अब की बार तैयारी करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।